दोस्तों, कैसे हो, क्या हालचाल है? बजट रेंज या फिर एंट्री लेवल में कह लो कि एक नया स्मार्टफोन है, जिसके स्पेक देखने के बाद फर्स्ट इंप्रेशन ये आ रहा है कि भाई फोन तो काफी सही लग रहा है और ये poco c55 का सक्सेसर है। poco c55 सबको पता होगा अपने प्राइस रेंज में बहुत पॉपुलर हुआ था और उससे भी बढ़िया ये फोन लग रहा है क्योंकि उसमें जो चीजें नहीं थी वो चीजें भी इसमें ऐड कर दी है। तो ये फोन है poco c65। अभी कमेंट में ये मत बोलना कि 69 होना चाहिए था। खैर हम मुद्दे पे वापस आते हैं। अब जितनी इसकी प्राइस है ना, प्राइस बहुत कम है, उसके ऊपर हम आगे बात करेंगे, लेकिन उस प्राइस में इसके जो स्पेक है कंपेयर करें तो भाई बहुत सही पैकेज बन जाता है। लेकिन हमारे चैनल पे जो मेजोरिटी ऑडियंस है, मतलब मेजोरिटी जो व्यूअर्स है वो गेमर है, मतलब गेमिंग उनको ज्यादा पसंद है। तो क्या गेमिंग की रिक्वायरमेंट इस फोन के साथ पूरी हो सकती है, नहीं हो सकती है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो स्पेक की बात करते हैं, सबसे पहले बात करेंगे मुंह दिखाई से, यानी थोबड़े की बात करेंगे। 6.74 इंचेस का एक H D plus L C D display मिलता है, नॉच डिस्प्ले ना कि पंच होल है, और F H D, F H D plus नहीं है, एच डी रिजोल्यूशन है। उसके बावजूद भी भाई फोन का डिस्प्ले काफी अच्छा है, कलर्स काफी अच्छे दिखाता है और इसके व्यूइंग एंगल भी काफी बढ़िया है। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, प्राइस के हिसाब से बहुत सही डिस्प्ले के स्पेक लग रहे हैं। और इसके बाद आती है भाई मेन चीज, इसका परफॉर्मेंस। मीडियाटेक का हीलियो जी एटी फाइव प्रोसेसर मिलता है, साथ में L P D R four X RAM है, E M M C five point one storage type मिलती है, वो मुझे पसंद नहीं आई। यहाँ पर यूएफएस स्टोरेज टाइप होनी चाहिए थी। लेकिन मीडियाटेक हीलियो जी एटी फाइव तो परफॉर्मेंस कैसी, गेमिंग कैसी कर सकते हैं। तो अगर आप बीजीएमआई खेलते हो तो स्मूथ ग्राफिक में 40 एफपीएस में गेमिंग कर सकते हो, हाई ग्राफिक में 30 एफपीएस में गेमिंग कर सकते हो। लेकिन इसके अलावा आप दूसरे गेम खेलते हो जैसे कॉल ऑफ ड्यूटी या फिर फ्री फायर, तो उसमें भी मीडियम सेटिंग में आप गेमिंग कर सकते हो। तो इसको गेमिंग फोन तो नहीं कह सकते, लेकिन जिस प्राइस पे लॉन्च हुआ है उस प्राइस में बढ़िया गेमिंग हो जाती है टाइम पास के लिए। इसके बाद Android 13 out of the box मिलता है, लेकिन अच्छी बात यह कि कंपनी ने 2 साल के एंड्रॉइड अपडेट्स का प्रॉमिस किया, जिसका मतलब है ये फोन एंड्रॉइड 15 तक जाएगा, जो कि इस प्राइस रेंज में हमें बहुत ही कम देखने को मिलता है कि 2 साल के एंड्रॉइड अपडेट मिल रहे हैं। उसके बाद कैमरास की बात करें तो बैक साइड में 3 कैमरास है, 50 मेगापिक्सल का मेन है, बाकी 8 megapixel plus 2 megapixel. Main camera से टेन एटी पी थर्टी एफपीएस में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। ओवरऑल कैमरा की बात करें तो देखो डे टाइम में अच्छे फोटोज आते हैं, डिसेंट वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, सेल्फी कैमरा ठीक है, नाइट में थोड़ा सा लड़खड़ा जाता है कैमरा, लेकिन प्राइस को देखते हुए मुझे लगता है कि ठीक है, इसे प्राइ-, इस प्राइस में तो ऐसे ही कैमरा आते हैं, हम वो एक्सपेक्टेशन तो नहीं लगा सकते ना कि भाई एकदम, अ, सैमसंग एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा या फिर आईफोन 15 जैसे फोटोज सैंपल आएंगे। उसके बाद पांच हजार एम एच की बैटरी है, लेकिन एक चीज मुझे खराब लगी कि 18 वॉट के चार्जिंग का सपोर्ट तो है, लेकिन कंपनी ने भाई 10 वॉट का चार्जर दिया है, हो सकता है प्राइस कटिंग के लिए किया। लेकिन एक चीज जो poco c55 में मिसिंग थी वो यहाँ पर ऐड कर दी उन्होंने, टाइप सी पोर्ट मिलता है इसमें, उसमें आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिलता था। और एक और चीज की उस फोन में यानी C55 में आपको, अ, रियर साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता था, इसमें आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया है। और फोन में 3 स्लॉट मिलते हैं, तो आप 2 सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हो, 1 टीबी तक स्टोरेज को एक्सपेंड भी कर सकते हो अगर आपको जरूरत है, मतलब आपका ऐसा कोई है स्टडी मटेरियल तो। और फोन का वेट कुछ ग्राम है। अब ये तो सारी स्पेक की बात हो गई, अब बात करते हैं भाई फोन के लुक के बारे में। लुक तो काफी सही है, मतलब फोन का लुक मुझे सबसे बढ़िया लगा। ऐसा लगता है कि भाई ये इतने कम प्राइस का फोन नहीं है, बारह पंद्रह हजार का तो फोन है। अब है तो इसकी बैक साइड पॉलीकार्बोनेट, लेकिन बैक साइड में आपको ग्लॉसी प्लस मैट फिनिश मिलता है और भाई लुक कमाल का लग रहा है इस फोन का। अब वीडियो की शुरुआत से मैं आपको बोल रहा हूं कि भाई जिस प्राइस पे ये चीज मिल रही है वो चीज मिल रही है कमाल की है, लेकिन वो जिस प्राइस है क्या भाई, प्राइस तो बताओ। तो अभी प्राइस की बात करेंगे, टोटल तीन वेरिएंट आएंगे इसके, four GB plus one twenty eight GB, six GB plus one twenty eight GB और eight GB plus two fifty six GB. तो जो four GB plus one twenty eight GB variant है उसकी प्राइस साढ़े आठ हजार रुपए होने वाली। लेकिन अगर आपके पास आईसीआईसीआई का डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड है तो आपको एक हजार का डिस्काउंट मिलेगा तीनों वेरिएंट पे। तो four GB plus one twenty eight GB variant आपको साढ़े सात हजार का मिलेगा, six GB plus one twenty eight GB आपको साढ़े नौ हजार का मिलता है, वो साढ़े आठ हजार का मिलेगा। और eight GB plus two fifty six GB जो इसका टॉप वेरिएंट है वो आपको ग्यारह हजार का मिलता है, लेकिन डिस्काउंट के साथ आपको दस हजार का मिल जाएगा। तो डिस्काउंट के साथ साढ़े सात हजार या फिर बिना डिस्काउंट साढ़े आठ हजार, फोन तो काफी सही लग रहा है। बाकी आपके क्या थॉट है इस फोन के बारे में आप कमेंट में बता सकते हो। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, ऐसा कंटेंट पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जल्द ही फेस कैम वीडियो बनाएंगे।
आ, ये सब कुछ तो ठीक है भाई, लेकिन पोको के फोन का मदरबोर्ड डेड होता है ना।
मार साले का खोपड़ी तोड़ खोपड़ी तोड़ साले।